नमस्कार, आप देख रहे हैं Headlines Bihar और मैं हूं आपके साथ प्रियांक सौरभ। जेडीयू में इन दिनों अंतरकलह की स्थिति पैदा हो चुकी है। एक तरफ कुछ ऐसे भी नेता हैं जो बीजेपी के साथ से खुश हैं, बल्कि और कुछ ऐसे भी नेता हैं जो बीजेपी के साथ रहने से नाखुश हैं। ऐसे दो नेता एनडीए में जेडीयू में हैं, जिनमें एक Pawan Verma है, राज्यसभा सांसद रह चुके हैं, जेडीयू के वरिष्ठ नेता माने जाते हैं, और दूसरे हैं प्रशांत किशोर। Pawan Verma ने पिछले दिनों एक पत्र लिखा, उस पत्र के बाद से सियासत तेज हो गई। उन्होंने उस पत्र में नीतीश कुमार पर निशाना साधा था। उन्होंने कहा था कि नीतीश कुमार जो अक्सर आरएसएस के घोर विरोधी हुआ करते थे, वो बीजेपी के साथ मिलकर अपनी नीतियों को भूल चुके हैं। उन्होंने अपने ही नेता पर निशाना साधा था, जिसके बाद नीतीश कुमार ने कड़े तेवर में यह कह दिया था कि कोई भी पार्टी लाइन से अगर बाहर बात करेगा, उनको जहां जाना है वो जा सकते हैं। नीतीश कुमार आज फिर से मीडिया के सामने आए और उन्होंने Pawan Verma को लेकर कई सारी बातें कह दी है। आप सुनिए नीतीश कुमार क्या कुछ कहते हैं।
कोई आदमी पार्टी का रहता है तो पत्र लिखता है, पत्र देता है और तब ना उसका जवाब होता है। इसको पत्र कहते हैं। पार्टी का काम किया, आप ईमेल पर भेज दीजिए, कुछ आप प्रेस में जारी कर दीजिए। पत्र है, इस पत्र का कोई वैल्यू नहीं।
तो आपने सुन लिया, जेडीयू के राष्ट्रीय अध्यक्ष नीतीश कुमार फिर और बिहार के मुख्यमंत्री हैं। आज कर्पूरी ठाकुर जयंती मनाने के लिए विधानसभा पहुंचे थे और इस दौरान जब मीडिया ने उनसे बातचीत की Pawan Verma को लेकर, तो उन्होंने कहा कि लोग पत्र लिखते हैं, ईमेल कर देते हैं, मीडिया को भेज देते हैं, इससे कुछ होने वाला नहीं है। वो सीधे तौर पर यह कह रहे हैं कि जिनको पार्टी में रहना है रहें और जो पार्टी के खिलाफ जाएंगे वो जा सकते हैं। बहरहाल प्रशांत किशोर को लेकर भी सियासत तेज है, जहां बीजेपी के नेता जो हैं, तमाम नेता वो ये कह रहे हैं कि ये प्रेशर पॉलिटिक्स करने किया जा रहा है जेडीयू के दो नेताओं के द्वारा। वहीं नीतीश कुमार जो हैं एक कड़ा कड़े तेवर में दिख रहे हैं Pawan Verma के खिलाफ। हालांकि प्रशांत किशोर को लेकर अभी वो सॉफ्ट दिख रहे हैं, लेकिन प्रशांत किशोर जो है वह लगातार हमलावर भी हैं। तो देखने वाली बात होगी कि आने वाले वक्त में जेडीयू और बीजेपी के बीच कड़वाहट बढ़ती है या फिर ये दोस्ती बरकरार रहती है, क्योंकि दो खेमे में बंट चुकी है जेडीयू। इसको लेकर तमाम विश्लेषण भी हमारे चैनल ने आपको दिखाया है, आप उसे हमारे चैनल पर देख सकते हैं। बहरहाल आप Headlines Bihar के साथ बने रहें। अगर आपने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्द सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद।